नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study IQ Academy स्वागत है। आज आपके लिए महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के आ गया हूं। कल मैंने आपको चंबल नदी के बारे में बताया था, उससे पहले इंदिरा गांधी नहर के बारे में। आज मैं बताने वाला हूं बहुत महत्वपूर्ण, जिससे सबसे ज़्यादा प्रश्न पूछे जाते हैं आपके राजस्थान में प्रत्येक परीक्षा में, चपरासी से लेकर के आपके आरएएस भर्ती तक। कौन सी नदी है वह? mahi nadi। mahi nadi से संबंधित हर प्रकार की परीक्षा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इससे जुड़े महत्वपूर्ण फैक्ट जो भी होंगे सारे मैं आपको बताने वाला हूं। इससे बाहर आपका एक भी क्वेश्चन नहीं जाएगा। तो रोजाना आपको नए नए जो है फैक्ट से संबंधित आपको वीडियो मिलती है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर, इसलिए आप इसे सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिएगा, पहला प्रश्न होगा mahi nadi का उद्गम स्थल। तो mahi nadi का उद्गम से अपन जहाँ पर यह मिलती है वहाँ तक की पूरी बातें जानेंगे। तो इसका उद्गम कहाँ से होता है? मध्य प्रदेश के धार जिले में सरदारपुरा के मिंडा गांव के निकट विंध्याचल पर्वत श्रेणी में स्थित महंद झील से mahi nadi का उद्गम होता है। तो ये आपको याद रखना है कि मध्य प्रदेश के धार जिले से होता है। कहाँ से, कौन सी झील है दोस्तों? महंद झील। तो आपको ये याद रखना है। भारत में mahi nadi का बहाव क्षेत्र या प्रवाह क्षेत्र कहाँ कहाँ पर है? तो भारत में mahi nadi जो है मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात, तीन राज्यों में बहती है। कहाँ कहाँ पर? मध्य प्रदेश, राजस्थान और गुजरात। याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है आपसे, क्रम भी पूछा जा सकता है। चलिएगा आगे देखते हैं। तो यहाँ पर आपका अगला क्या है? राजस्थान में mahi nadi का बहाव क्षेत्र। तो बहाव क्षेत्र कहाँ है ये देखते हैं। राजस्थान में mahi nadi बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर जिलों में बहने के बाद गुजरात में खंभात की खाड़ी यानी कि अरब सागर में गिर जाती है। तो आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। राजस्थान में जो mahi nadi का जो है प्रवाह क्षेत्र है वो बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, डूंगरपुर है, ये इंपॉर्टेंट है। उसके बाद ये नदी जो है गुजरात में खंभात की खाड़ी में गिर जाती है अरब सागर में। तो ये आपको याद रखना है, बार बार में पूछा जाता है यहाँ से। mahi nadi राजस्थान में बांसवाड़ा जिले के खांदू गांव में प्रवेश करती है। तो आपको ये भी याद रखना है कि जो mahi nadi है वह किस गांव में जो है और किस जिले में प्रवेश करती है राजस्थान में। तो बांसवाड़ा जिले के खांदू गांव में क्या करती है, प्रवेश करती है। तो ये भी आपको याद रखना है, इम्पोर्टेंट है। यहाँ पर राजस्थान में mahi nadi के प्रवाह क्षेत्र या बहाव क्षेत्र को छप्पन का मैदान कहा जाता है। यानी कि mahi nadi का जो प्रवाह क्षेत्र है उसमें बहाव क्षेत्र को क्या कहा जाता है, छप्पन का मैदान कहा जाता है। तो ये आपको याद रखना है।
चलिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों छप्पन का मैदान, और ये भी इंपॉर्टेंट है। और चौरासी गढ़ कहाँ के? चंबल नदी का जो प्रवेश होता है चौरासी गढ़ चित्तौड़गढ़ में होता है, वो टॉपिक भी इम्पोर्टेंट है। और ये आपका जो है फैक्ट इम्पोर्टेंट है, मतलब ऐसे ही फैक्टों से आपके क्वेश्चन बनते हैं। अगला है mahi nadi के उपनाम। तो mahi nadi के उपनाम आपको बताने हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। जैसे चंबल नदी का चर्मणवती हो गया, आपके जो भी इम्पोर्टेंट है वो आपको याद रखने हैं। चर्मणवती वगैरह सब जो भी नाम है ना वो सब आप याद रखिएगा। चंबल नदी के उपनाम क्या क्या है, mahi nadi के उपनाम क्या है, बनास नदी के उपनाम क्या है। तो उपनाम से बार बार में प्रश्न आता है, मैं mahi nadi का बताता हूँ। तो mahi nadi का जो उपनाम है वागड़ की गंगा, कांटल की गंगा, दक्षिण राजस्थान की स्वर्ण रेखा, आदिवासियों की गंगा। तो चारों के चारों इंपॉर्टेंट है, चारों के चारों परीक्षा में पूछे गए हैं अब तक। वागड़ की गंगा, कांटल की गंगा, दक्षिण राजस्थान की स्वर्ण रेखा, आदिवासियों की गंगा। चलिएगा अगला है mahi nadi की कुल लंबाई कितनी है? तो mahi nadi की कुल लंबाई है पाँच सौ छिहत्तर किलोमीटर। कितनी? Five six five seven six kilometre. ये टोटल लंबाई है, राजस्थान में नहीं, ये टोटल है आपके एमपी, राजस्थान और गुजरात की तीनों राज्यों की मिलाकर के पाँच सौ छिहत्तर किलोमीटर। राजस्थान में mahi nadi की कुल लंबाई है एक सौ इकहत्तर किलोमीटर। राजस्थान में कितनी है? एक सौ इकहत्तर किलोमीटर, याद रखना है ये भी। अगला आपके लिए फैक्ट है, mahi nadi की सहायक नदियां कौन कौन सी है? तो mahi nadi की सहायक नदियां हैं ईरू नदी, सोम नदी, जाखम नदी, अनास नदी, अरण नदी, चाप, मोरेन व बादर नदी। तो ये आपकी इम्पोर्टेंट है, याद रखना है। सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो मैं आपको टिक कर देता हूँ। सोम है, जाखम है, चाप है और मोरेन। तो ये चार तो आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट याद रखनी है, क्योंकि ये तो बार बार में आती है। उसके अलावा जो और भी है ना, ये भी तो आपको याद रखनी है, ठीक है। परंतु ज़्यादा जो आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है वो ये है, mahi nadi की सहायक नदियों में ईरू नदी mahi nadi में माही बांध से पहले मिल जाती है। तो आपको ये ईरू भी याद रखनी है। आपसे पूछा जाता है कि माही बांध से पहले कौन सी नदी जो है mahi nadi में मिल जाती है, तो उसका नाम है ईरू नदी। तथा शेष सभी सहायक नदियां माही बांध के बाद इसमें आकर मिलती है। चाप नदी व अनास नदी mahi nadi में बाईं तरफ से तथा शेष सहायक नदियां दाईं ओर से मिलती है। तो आपको ये भी याद रखना है कि चाप नदी और अनास नदी चाप नदी व अनास नदी बाईं तरफ से, जबकि शेष नदियां दाईं तरफ की ओर से मिलती है। तो आपको ये भी याद रखना जरूरी है। चलिए अगला है मामला आपके लिए कर्क रेखा, इससे संबंधित वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अब तक आप गिनती भी नहीं कर सकते, इतनी बार प्रश्न आ चुका है। mahi nadi एकमात्र ऐसी नदी है जो कर्क रेखा को अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दो बार काटती है या दो बार पार करती है। तो mahi nadi जो है ये कर्क रेखा है, कर्क रेखा को दो बार काटती है, कर्क रेखा को दो बार काटती है। इस प्रकार जैसे कि ये कर्क रेखा आ रही है तो इधर से नदी आई फिर वापस चली गई, तो ये दो बार काटती है mahi nadi किसको? कर्क रेखा को। कहाँ पर? बांसवाड़ा डूंगरपुर में। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और डूंगरपुर तथा बांसवाड़ा, mahi nadi राजस्थान के डूंगरपुर तथा बांसवाड़ा जिलों के बीच से गुजरकर सीमा बनाती है। तो ये सीमा बनाती है डूंगरपुर और बांसवाड़ा के जिलों की, ये भी आपको याद रखना है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है जो मैं आपको फैक्ट बता रहा हूँ, इनसे ही प्रश्न पूछे जाएंगे। जैसा कि आपने पेपर भी दिया होगा तो आपने देखा होगा, जो मैं बता रहा हूँ यही प्रश्न आते हैं, इससे बाहर नहीं आएंगे। अगली यहाँ पर है माही बजाज सागर बांध से संबंधित महत्वपूर्ण फैक्ट। माही बजाज सागर बांध राजस्थान का सबसे लंबा बांध। तो आपसे पूछा जाए सबसे लॉन्गेस्ट बांध कौन सा है, तो वो हो जाएगा माही बजाज सागर बांध। कौन सा? माही बजाज सागर बांध। माही बजाज सागर बांध mahi nadi पर राजस्थान के बांसवाड़ा जिले के बोरखेड़ा गांव में स्थित है। तो कहाँ पर है, कौन से गांव में है? बांसवाड़ा जिले में है, बोरखेड़ा गांव में। माही बजाज सागर बांध की कुल लंबाई है इकतीस सौ नौ किलोमीटर। कितनी है? इकतीस जीरो नौ मीटर। सॉरी दोस्तों, मीटर है, किलोमीटर नहीं है, मीटर है, याद रखिएगा। माही बजाज सागर बांध की कुल लंबाई है इकतीस सौ नौ मीटर। माही बजाज सागर बांध से माही माही बजाज सागर बांध से माही बजाज सागर बांध परियोजना निकाली गई है। आपसे पूछा जाए माही बजाज सागर परियोजना कहाँ से निकाली गई है, तो माही बजाज सागर बांध से, जो कि गुजरात तथा राजस्थान के बीच चल रही है। राजस्थान और गुजरात में यह परियोजना चल रही है। इसके बीच में माही बजाज सागर बांध परियोजना से राजस्थान के डूंगरपुर तथा बांसवाड़ा जिले क्या है, लाभान्वित है, इनको प्रॉफिट होता है।
अगला है कागदी पिकअप बांध। कागदी पिकअप बांध वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी आता है भाई प्रश्न, तो इसे भी रट लीजिएगा। कागदी पिकअप बांध mahi nadi के ऊपर बांसवाड़ा जिले में स्थित है। कागदी पिकअप बांध mahi nadi में है। पूछा जा सकता है कागदी पिकअप बांध कौन सी नदी पर बना हुआ है, तो आपका आंसर होगा mahi nadi पर बांसवाड़ा जिले में। माही साइपन बांध पूछा जाए माही साइपन बांध कहाँ है, तो ये भी mahi nadi में है। आपको माही लग रहा है आगे तो आप वैसे बता दोगे, वैसे बताने में तो। और ये कौन से जिले में, ये पूछा जा सकता है कौन से जिले में स्थित है माही साइपन बांध। कागदी और आपका माही तो है बांसवाड़ा में, ये कहाँ पर है माही साइपन, तो ये है डूंगरपुर जिले में। कहाँ? डूंगरपुर जिले में। माही साइपन बांध से भीखाबाई सागवाड़ा परियोजना निकाली गई है। पूछा जा सकता है भीखाबाई सागवाड़ा परियोजना कहाँ से निकाली गई है, तो माही साइपन बांध से निकाली गई है यह परियोजना। भीखाबाई सागवाड़ा परियोजना डूंगरपुर जिले में चल रही है। तो भीखाबाई सागवाड़ा परियोजना कौन से जिले में चल रही है? डूंगरपुर जिले में। कहाँ पर? डूंगरपुर जिले में। अगला है त्रिवेणी संगम। डूंगरपुर जिले की साबला तहसील के नवा टापरा गांव में सोम, माही, जाकम तीनों नदियों का त्रिवेणी संगम होता है। बेणेश्वर धाम पता है आपको, त्रिवेणी संगम तीन नदियों का जो संगम होता है उसे त्रिवेणी संगम कहा जाता है, ये आपको याद रखना है। और कौन सा गांव है दोस्तों? नवा टापरा गांव, डूंगरपुर जिले की साबला तहसील में। तो याद रखना है। अब इन्हें याद कैसे रखता है आपको बता देता हूँ। कैसे रखोगे? माँ सो जा, माँ सो जा, शॉर्ट ट्रिक है आपको याद रखने की। माँ सो जा याद रख लेना एक वर्ड में, माँ सो जा। माँ का मतलब माई, सो का मतलब सोम, जा का मतलब जाखम। तो इस प्रकार आप याद रख सकते हैं। बेणेश्वर धाम, बेणेश्वर धाम इससे संबंधित आपके लिए बार बार में प्रश्न आता है, याद रख लेना है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। त्रिवेणी संगम और बेण संबंधित प्रश्न आपको बार बार में देखने को मिलेंगे, ये फैक्ट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। सोम, माही, जाकम नदियों के त्रिवेणी संगम पर डूंगरपुर जिले की साबला तहसील के नवा टापरा गांव में ही बेणेश्वर धाम स्थित है। पूछा जा सकता है बेणेश्वर धाम कहाँ है, तो नवा टापरा गांव।
बेणेश्वर धाम पर प्रतिवर्ष संत मावजी की याद में, किसकी याद में? संत मावजी की याद में माघ पूर्णिमा के दिन मेला लगता है। क्या लगता है? मेला लगता है बेणेश्वर धाम, ठीक है, माघ पूर्णिमा के दिन। पूछा जा सकता है कब लगता है? माघ पूर्णिमा के दिन आपका ये मेला लगता है। किसकी याद में? संत मावजी की याद में, बेणेश्वर नवा टापरा गांव में। अगला है यहाँ पर बेणेश्वर धाम को आदिवासियों का कुंभ तथा बागड़ का पुष्कर कहा जाता है। पूछा जाए आपसे कि आदिवासियों का कुंभ किसे कहा जाता है, तो आदिवासियों का कुंभ बेणेश्वर धाम को कहा जाता है। बागड़ का पुष्कर किसे कहा जाता है, तो बेणेश्वर धाम को कहा जाता है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ से बनते हैं। बेणेश्वर धाम की स्थापना किसने की थी? संत मावजी ने बेणेश्वर धाम की स्थापना की थी। अगला है यहाँ पर दक्षिण राजस्थान, mahi nadi राजस्थान की प्रमुख नदी मानी जाती है। Mahi nadi राजस्थान की इंपॉर्टेंट नदी मानी जाती है। गुजरात, mahi nadi रामपुरा के पास पंचमहल गुजरात नामक स्थान पर गुजरात में प्रवेश करती है। Mahi nadi जो है रामपुरा गांव के पास पंचमहल गुजरात नामक स्थान पर क्या करती है? गुजरात में क्या करती है? प्रवेश करती है। mahi nadi पर पंचमहल रामपुरा गुजरात में कड़ाना बांध बनाया गया है। तो यहाँ पर पंचमहल रामपुरा में जो है गुजरात में कौन सा बांध बनाया गया है? कड़ाना बांध। याद रखिएगा कौन सा बांध है? कड़ाना बांध। अगला है यहाँ पर आपके लिए टॉपिक, mahi nadi का समापन या मुहाना। Mahi nadi गुजरात में बहते हुए अंत में खंबात की खाड़ी अरब सागर में गिर जाती है। तो ये भी आपको याद रखना है, कहाँ पर गिर जाती है अंत में? खंबात की खाड़ी अरब सागर में। और दोस्तों पीडीएफ प्राप्त करनी है तो Study IQ Academy के नाम से टेलीग्राम है, वहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। कल वाली भी और आज वाली भी ये आपको मिल जाएगी सवा दस बजे पीडीएफ हमारे टेलीग्राम ग्रुप में। तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आशा करता हूँ आप सभी स्टूडेंटों को हमारी ये जो फैक्ट वाली वीडियो है ये आपको पसंद आती होगी। इनसे बाहर आपके बहुत सारे प्रश्न एक भी नहीं जाएंगे। तो मैं आपको जो जो बता रहा हूँ तीन टॉपिक करवाए अब तक मैंने, तीनों के बाहर एक भी प्रश्न चला जाए तो मेरी गारंटी है आपकी इंदिरा गांधी नहर, चंबल रिवर और आपकी Mahi river, तो ये तीन मैं करवा चुका हूँ। इसके बाद में कल जहाँ तक होगा मैं आपको बनास रिवर के बारे में बताने वाला हूँ, इम्पोर्टेंट फैक्ट। तो इस प्रकार बने रहेगा हमारी क्लास के साथ। सभी को धन्यवाद, शेयर कीजिएगा।